Welcome back to my YouTube channel. और आज मैं क्या बना रही हूँ सुबह के नाश्ते में, तो आज मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, तो मैंने पहले मैं बच्चे छोटे थे ना, तो मैं ये वाला नाश्ता इनको सुबह सुबह बना के दिया करती थी। तो आज बच्चे बड़े हो गए तो फिर मैं दोबारा से आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये वाली recipe, जो कि बहुत tasty और यूनिक सी recipe बनती है। recipe क्या, इसको आप नाश्ते में जब आपको भूख लगे ना, घर में हर चीज़ होती है, ब्रेड भी होते हैं, दाल का है तो आप दाल को भी ना एकदम गर्म पानी में भिगो दोगे तो पंद्रह मिनट में भीग के तैयार हो जाती है। तो मैंने रात को दाल भिगोई थी और अब मैं क्या कर रही हूँ, इसमें मैं डाल रही हूँ ये हरी मिर्च, लाल मिर्च और इसमें पीस रही हूँ मूंग की दाल। ये है बिना छिलके वाली मूंग की दाल। तो इस दाल को मैंने पीस लिया है। देखो कितना अच्छा फाइन पेस्ट बना है इसका। ऐसा हमें पेस्ट चाहिएगा जो मैं आज बना रही हूँ नाश्ते में, इतना अच्छा होता है, पेट भी भरता है और बहुत अच्छा होता है, पेट भी भरेगा और मन का स्वाद भी आएगा। मन करता है कि हाँ भाई आज हमने कुछ बना के खाया है। ये वाली वो recipe है नाश्ते की और फटाफट से कम तेल में, तेल घी कम लगता है इसमें और बहुत tasty बनती है। तो आप भी अपने बच्चों के लंच में, अपना नाश्ते में इसको खा सकते हो। तो आज मैं बना रही हूँ नाश्ते के लिए, क्योंकि मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था बच्चों के लिए मैं क्या बनाऊँ, तो आज मैंने ये वाली recipe बनाई है बच्चों के लिए। तो ये मिक्सी है, मिक्सी को मैं एक तरफ रख दूँगी। अब ये देखो हमारा तवा हो चुका है गरम। अभी मैंने गैस जलाई है, गैस जला के तवा को गरम करूँगी और ये recipe तवे पे ही बनाऊँगी। और ये डालूँगी धनिया, तो मैंने चॉप करके धनिया रखा हुआ था। ये है सारे मसाले, हींग, जीरा, अजवाइन, सब कुछ इसमें मिक्स कर दिया था मैंने। और ये है नमक स्वाद अनुसार, जितना आप खाते हो टेस्ट के अनुसार आप अपना नमक डाल सकते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई करें, बच्चों का जो आपको जल्दबाजी है ना, तो आप इस recipe को बना के अपने बच्चों के लंच में पैक करके दे सकते हो। बच्चे सारा टिफ़िन फिनिश करके आएंगे, क्योंकि बच्चों को ना थोड़ा-थोड़ा टेस्ट अलग चाहिए होता है, तो वो खा भी लेते हैं और उनका पेट भी भरता है, आपको भी टेंशन फ्री। तो हमारे पास है ये ब्रेड, ब्राउन ब्रेड है ये, तो मैंने ब्रेड ब्राउन लिए हैं, आप वाइट भी ले सकते हैं। तो इनको मैं क्या करूँगी, इनको मैं स्टिक जैसे काट लूँगी। तो आप सोचोगे कि ऐसा क्यों, ऐसा इसलिए कि बच्चे ना चाहते हैं कि हमें कुछ अलग मिले। अगर मैं पूरे ब्रेड को भी इसमें तल सकती थी, लेकिन मैंने इसकी स्टिक बनाई है, किस लिए कि बच्चे भी खुश हो जाएंगे कि कुछ हमें नया मिला है, और अगर उनको पता भी नहीं चलेगा कि ये ब्रेड है, क्योंकि इसके अंदर ब्रेड होंगे, ऊपर से मूंग दाल का ये पेस्ट का होगा, कोटिंग होगी, तो बच्चे खुश होके खाएंगे। बच्चे हों या बड़े, सबको बहुत पसंद आने वाला है ये नाश्ता। तो मैं ऐसे ही सारी ब्रेड जितने यूज़ होंगे मैं उतने इनको स्टिक बना लूँगी इनकी। आप चाहते हो तो ऐसे भी ब्रेड को इसमें डिप करके और तवे पे सेक सकते हो मक्खन के साथ या घी के साथ। देसी घी डालूँगी इसके ऊपर, और अगर आपके पास मक्खन है तो चार चाँद लग जाएँगे। तो मेरे पास आज मक्खन ख़त्म हो गया था तो मैंने घी में इनको बनाया है। हमेशा मैं इन बच्चों को लंच में ये कभी कभार देती थी बना के, क्योंकि थोड़ा बच्चों का टेस्ट अलग होता है। तो ये बच्चों की recipe है जो मैं बना के देती थी, वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और इसको मैं डिप करके इसमें, और पेस्ट ना गाढ़ा ना पतला, बीच का पेस्ट होना चाहिए। और इसको हाथ से उठाऊंगी और इसके ऊपर रख दूंगी। ऐसे ही दोनों दो दो करके मैं बच्चों को ये नाश्ता बना के दे रही हूँ। थोड़ा सा घी इसके आसपास डाल दूँगी, इसके ऊपर डाल दूँगी, थोड़ा थोड़ा लगा के। अगर मक्खन होता है ना तो वो नमकीन होता है मक्खन, तो उसका टेस्ट ज़रा ज़्यादा आता है। तो आप अगर घी में या मक्खन में किसी में भी इनको फ्राई कर सकते हैं। फ्राई नहीं मतलब तवे के ऊपर इनको सेक के दे सकते हैं। और इतने क्रिस्पी बनते हैं और करारे। दाल है ना, दाल बच्चे खाते नहीं हैं, वैसे मैं बनाती हूँ, मेरे घर में बच्चे दाल बहुत कम खाते हैं, तो मैं अब दाल भी खाना ज़रूरी है, इसलिए ना मैं ऐसी कोई भी ना कोई कुछ ना कुछ बना के इनको देती रहती हूँ कि दाल का भी पूरा इनको प्रोटीन मिलता रहे। तो ये है स्टिक हमारी दो बन के तैयार हो गई हैं। तो इसी तरह से मैं और भी बना लूँगी, क्योंकि बच्चे जल्दी मचा रहे हैं खाने का, क्योंकि टाइम बहुत हो गया है, इसलिए अब बच्चे बैठे हुए हैं। एक ड्यूटी पे बैठ गया है, दूसरा वेट कर रही है कि कब खाने को आएगा, एक ड्यूटी गया है। तो इन दोनों बच्चों के लिए मैं ये बना के तैयार कर रही हूँ। मिनटों में बनने वाला ये नाश्ता है, बहुत कम घी लगता है। और सर्दियों में तो घी वैसे भी खाना चाहिए, गर्मियों में तो एक बार को अच्छा भी नहीं लगता है। अब ये देखो हमारा ये नाश्ता बनके हो गया रेडी। अब मैं ये बच्चों के लिए देने जा रही हूँ और बच्चे खाएंगे और उनकी मम्मी भी खाएगी। और ये देखो हमारी बिटिया रानी खा रही है और ये बिस्तर में ही लेटी हुई हैं अभी कोलगेट वगैरह करके और लेट गई है, शोर मचाए जा रहे थे खाना खाना। तो मैंने इनको बना के फटाफट से ये नाश्ता दिया है और अब मैं आपको बताती हूँ।
तो फ्रेंड्स अब बज रहे हैं दस और दस बजे हमारा बन रहा है नाश्ता। तो हमने आज क्या बनाया है वो आपको recipe में पता चलेगा। तो हम भी खा के देखते हैं कि हमारी recipe कैसी बनी है। बहुत tasty है।